नूरपुर के प्राचीन किला मैदान में स्थित भगवान श्री बृजराज स्वामी जी का मंदिर क्षेत्रवासियों की प्रमुख आस्था का केंद्र है। ये विश्व का एकमात्र ऐसा मंदिर है जहां भगवान श्री कृष्ण के साथ राधा नहीं बल्कि मीराबाई की मूर्ति स्थापित है। ये दोनों प्रतिमाएं ऐसी लगती हैं मानो आपके सामने साक्षात भगवान श्री कृष्ण व मीराबाई खड़े हों। प्रेम और आस्था के संगम के प्रतीक इस मंदिर का नूर जन्माष्टमी को छलक उठता है। चलिए आज बात करते हैं भगवान श्री कृष्ण के इस भव्य मंदिर के पीछे के इतिहास की। नूरपुर को प्राचीन काल में धमेड़ी के नाम से जाना जाता था। बेगम नूरजहां के यहाँ आगमन के बाद इसका नाम बेगम के नाम पर नूरपुर पड़ा। इस मंदिर के इतिहास के साथ एक रोचक कथा जुड़ी हुई है। ये उस समय की बात है जब नूरपुर के राजा जगत सिंह अपने राजपुरोहित के साथ चित्तौड़गढ़ के राजा के निमंत्रण पर वहां गए। राजा जगत सिंह व उनके पुरोहित को रात्रि विश्राम के लिए जो महल दिया, उसके बगल में एक मंदिर था, जहां रात के समय राजा को उस मंदिर से घुंघरुओं तथा संगीत की आवाजें सुनाई दी। राजा ने जब मंदिर के बाहर से झांक कर देखा तो एक औरत कमरे में श्री कृष्ण की मूर्ति के सामने bhajan गाते हुए नाच रही थी। राजा ने सारी बात राजपुरोहित को सुनाई। पुरोहित ने भी वापसी पर राजा चित्तौड़गढ़ से इन मूर्तियों को उपहार स्वरूप मांग लेने का सुझाव दिया, क्योंकि श्री कृष्ण व मीरा की यह मूर्तियां साक्षात हैं। जगत सिंह ने पुरोहित बताए अनुसार वैसा ही किया। चित्तौड़गढ़ के राजा ने भी खुशी खुशी वह मूर्तियां व मौलश्री का पेड़ राजा जगत सिंह को उपहार स्वरूप दे दिया। तदोपरांत नूरपुर के राजा ने अपने दरबार खास को मंदिर का रूप देकर इन मूर्तियों को वहां स्थापित कर दिया। राजस्थानी शैली की काले संगमरमर से बनी श्री कृष्ण व अष्ट धातु से बनी मीरा की मूर्ति आज भी नूरपुर के इस ऐतिहासिक श्री बृजराज स्वामी मंदिर में शोभायमान है। मंदिर की भित्तिकाओं पर कृष्ण लीलाओं का चित्रण दर्शनीय है। इस स्थान पर हर साल जन्माष्टमी का उत्सव हर साल बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है।